दिपावली से दो दिन पहले धंतीरस का त्योहार मनाया जाता है धंतीरस पर खरिदारी करना बहुत शुब माना जाता है इससे माता लक्ष्मी और धन के देफता कुबेर बेहद प्रसन होते हैं लेकिन खरिदारी के दौरान कुछ ऐसी बातों का खास ध्यान रखना चाहिए परना माता लक्ष्मी और धन के देफता कुबेर नाराज हो सकती है इससे घर में कंगाली भी छा सकती है कुछे दिनों में धंतीरस का त्योहार आने वाला है ऐसे में हम आपको ये खास बाते बताने वाले हैं पूरी जानकारी के लिए लोकलिटी ने देवगर के प्रसिद जोतिशाचार्य पंडित नंद किशोर मुदगल से खास बातचीत की है इस साल 29 अक्टूबर को धंतेरस का त्योहार मनाया जाएगा धंतेरस के दिन खरिदारी करना बहुत शुब होता है यानि बहुत मंगल होता है कई लोग धंतेरस के दिन नए व्यापार की शुरुवात करते हैं तो कई लोग धंतेरस के दिन नए गाड़ी या घर खरीते हैं धंतेरस के दिन सबसे ज़्यादा शुब होता है सोना चांदी और बर्तन की खरिदारी करना लेकिन आपको कुछ चीजों का खास द्यान रखना चाहिए आईए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं जोतिश अचारे बताते हैं कि धंतेरस के दिन अगर आप बाज़ार से कुछ खरिदारी करने जाते हैं तो भूलकर भी कोई काला वस्त्र या काली वस्तुई ना खरीदें इससे घर में नकरात्मक असर पड़ सकता है धंतेरस के दिन सबसे ज्यादा बरतन की बिकरी होती है पर ध्यान रखे की लोहा अलिमीनियम के बरतन भूलकर भी ना खरीदें धंतेरस के दिन काच उसे बनी कोई भी वस्तु खरीदना शुब नहीं माना जाता इससे माता लक्षमी नाराज हो सकती है और घर पर खराब असर पड़ सकता है इससे घर में कंगाली भी च्छा सकती है धंतेरस के दिन प्लास्टिक की वस्तुएं खरीद कर घर में नहीं लानी चाहिए घर पर वास्तु दोश का असर पड़ सकता है धन और सुक सम्रिद्धी में विरिद्धी के बजाए जातक को नुकसान हो सकता है तेरस के दिन आप यह निश्चिद याद रखें की काला वस्तु कभी नहीं खर दें काला वस्तु उस दिन जदी खरीते हैं तो आपको धन धान्य शम्रिद्धी के बदले धन धान्य की आनी भी हो सकती है किया है काला वस्त्र कभी नहीं खर दें अल्मोनियम का बर्तन कभी नहीं खर दें और कांच से बनी हुई कोई भी बर्तन त्यदम मना रहता है पुसिश करें लोहा भी आप रहें रहें लोहा भी कर देंगे है एवं प्लास्टिक की वस्तुएं यहां धंतेरस को इतनी वस्तुएं छोड़ करकी ही आप पुझा करेंगे तो आपको विशेश रूप से आर्थिक लाव होगा ऐसे में आज किस वीडियो में आपने जाना कि धंतेरस के दिन किन चीजों की खरेदारी नहीं करनी चाहिए आ हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें लोकल एटीन